हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, कैसे हो आप सब? मैं shantanu kanaskar आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं current affairs के इस नए सेशन में, जहां आज हम इंडिया में अब तक जितने भी पब्लिक सेक्टर BANKS हैं उनकी बात करेंगे। आज हम ये जानेंगे कि इन सारे पब्लिक सेक्टर BANKS का हेडक्वार्टर कहाँ पे है, एट प्रेजेंट इनके एमडी और CEO कौन है, इनकी TAGLINES क्या है और इनका Formation कब हुआ था। तो चलिए हम मूव करते हैं हमारे पहले bank की तरफ। हमारा पहला bank रहेगा स्टेट bank ऑफ इंडिया, जिसका Formation हुआ था 1 जुलाई 1955 को। स्टेट bank ऑफ इंडिया का हेडक्वार्टर है मुंबई में। एट प्रेजेंट इनके एमडी और CEO है रजनीश कुमार जी और इनकी TAGLINES जो हैं वो कुछ इस प्रकार हैं: pure banking nothing else, with you all the way, a bank of the common man and the banker to every Indian. हम बढ़ते हैं हमारे अगले bank की तरफ। दोस्तों, पंजाब नेशनल bank की बात करने से पहले मैं आपको ये क्लियर कर दूं कि state bank of India nationalise bank नहीं है। हम में से कई लोगों को ये कंफ्यूजन है कि स्टेट bank ऑफ इंडिया एक नेशनलाइज्ड bank है या नहीं, तो आज ये बात क्लियर कर लीजिए कि state bank of India is not a nationalised bank. अगर हम पंजाब नेशनल bank की बात करें तो पंजाब नेशनल bank का Formation हुआ था 12 अप्रैल 1894 को। पंजाब नेशनल bank का हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। टैगलाइन है इनकी the name you can bank upon. At present Punjab national bank के MD and CEO है एस एस मल्लिकार्जुन राव और चेयरमैन है पंजाब नेशनल bank के सुनील मेहता जी। नेक्स्ट हम बात करेंगे bank ऑफ बड़ौदा की, जो कि विजया bank और देना bank के साथ मर्ज होने के बाद इंडिया का थर्ड लार्जेस्ट bank बन चुका है और इसी के साथ अब इंडिया में टोटल 12 पब्लिक सेक्टर BANKS हैं। अगर हम bank ऑफ बड़ौदा की बात करें तो Formation हुआ था इनका ट्वेंटियथ ऑफ जुलाई 1908 को। हेडक्वार्टर है इनका वडोदरा गुजरात में। bank ऑफ बड़ौदा की टैगलाइन है इंडियाज इंटरनेशनल bank और एट प्रेजेंट एमडी और CEO हैं संजीव चड्डा जी। नेक्स्ट हम बात करेंगे bank ऑफ इंडिया की, जिसका Formation हुआ था 7 सितंबर 1906 को। bank ऑफ इंडिया का हेडक्वार्टर है मुंबई में। टैगलाइन है इनकी रिलेशनशिप बियॉन्ड banking और at present bank of India के एमडी और CEO है अतानु कुमार दास जी। अगले bank की तरफ बढ़ते हैं, bank of Maharashtra. Bank of Maharashtra का Formation हुआ था 16 सितंबर 1935 को और bank ऑफ महाराष्ट्र का हेडक्वार्टर है पुणे में। टैगलाइन है इनकी एक परिवार एक bank और at present bank of Maharashtra के एमडी और CEO है ए एस राजीव जी। अगर हम केनरा bank की बात करें तो हेडक्वार्टर है इनका बेंगलुरु में। टैगलाइन है इनकी together we can. At present MD और CEO है केनरा bank के आर एस शंकर नारायण, चेयरमैन है यहाँ के टी एन मनोहरन और केनरा bank का Formation हुआ था 1 जुलाई 1906 में।
अगर हम सेंट्रल bank ऑफ इंडिया की बात करें तो सेंट्रल bank ऑफ इंडिया का Formation हुआ था 21 दिसंबर 1911 को। हेडक्वार्टर है इनका मुंबई में। इनकी दो अलग TAGLINES हैं, सेंट्रल टू यू सिंस 1911 या फिर build a better life around us. और at present central bank of India के एमडी और CEO हैं पल्लव मोहापात्रा जी। नेक्स्ट हम बात करेंगे इंडियन bank की, जिनका Formation हुआ था 15 अगस्त 1907 को। हेडक्वार्टर है इंडियन bank का चेन्नई में। एट प्रेजेंट इंडियन bank के एमडी और CEO है पद्मजा चुंद्रू जी और इंडियन bank की टैगलाइन है your own bank. अगर हम इंडियन ओवरसीज bank की बात करें तो इंडियन ओवरसीज bank का Formation हुआ था 10 फरवरी 1937 को। हेडक्वार्टर है इंडियन ओवरसीज bank का चेन्नई में। टैगलाइन है इनकी good people to grow with और एट प्रेजेंट इनके एमडी और CEO है कर्णम शेखर जी, जो कि अभी फरवरी में रीसेंट अपॉइंट हुए हैं। अगर हम पंजाब एंड सिंध bank की बात करें तो इनका Formation हुआ था 24 जून 1908 में। हेडक्वार्टर है पंजाब एंड सिंध bank का नई दिल्ली में। टैगलाइन है इनकी where service is a way of life और at present Punjab and Sind bank के एमडी और CEO है S Harishankar ji. Next bank की तरफ मूव करते हैं, यूको bank. Formation हुआ था इनका 6 जनवरी 1943 को। हेडक्वार्टर है इनका कोलकाता में। टैगलाइन है यूको bank की ऑनर्स योर ट्रस्ट और एमडी और CEO एट प्रेजेंट है यूको bank के अतुल कुमार गोयल जी। अगर हम यूनियन bank ऑफ इंडिया की बात करें तो Formation हुआ था इनका 11 नवंबर 1919 को। हेडक्वार्टर है इनका मुंबई में। टैगलाइन है इनकी good people to bank with और at present union bank of India के एमडी और CEO है राज किरण राय जी। नेक्स्ट हम बात करेंगे रिजर्व bank ऑफ इंडिया की, which is the head of all banks in India. RBI का Formation हुआ था 1 अप्रैल 1935 को। हेडक्वार्टर है इनका मुंबई में। एट प्रेजेंट आरबीआई के गवर्नर है शक्तिकांता दास जी। अगर हम रेपो रेट की बात करें तो एट प्रेजेंट रेपो रेट है 4.40 और रिवर्स रेपो रेट है 3.75। अगर हम रेपो रेट की बात करें तो रेपो रेट वो होता है जिसपे आरबीआई किसी bank को मनी उधार पे देती है, वो कहलाता है हमारा रेपो रेट। और अगर कोई bank अपना पैसा आरबीआई के पास रखता है उधार पे तो उसे कहते हैं हम रिवर्स रेपो रेट। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट के बीच का डिफरेंस समझ में आया होगा। रेपो रेट मतलब अगर आरबीआई किसी bank को पैसे देता है तो उसे उस, उस इंटरेस्ट को हम कहते हैं रेपो रेट। और अगर कोई bank आरबीआई के पास अपना पैसा रखता है उस रेट को कहते हैं हम रिवर्स रेपो रेट।
तो दोस्तों ये था आज का बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि अगली वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच सके। Thank you.